नमस्कार दोस्तों मैं रभी व्यास आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल जनल आईक्यों के स्वागत करता हूँ आज अपने इस वीडियो में जो अपना रास्तान जियोग्राफिका जो अपने आरसम एससबी जैयन के लिए स्टार्ट किया है उसका सात्वा लेक्चर है इसे बिए पिछले लेक्षर में हापने धार के मरुष्तल का एक पर पढ़ा उसी परकड को जो मादा-शेत्र उसमें सबसे लाश्क में अपने अपने पढ़ा उसी से आगे अपने आ पने स्टार्ट करते हैं अ मैं घृ तर रका म्रुस्तल है जो तार जबता चांग सापना और दूसरा जो था एसन दूसरा क्या था अपना अरद शुष्क है तो जो रिदिश्क पार्ट है आज प्ड़ेगे अपने पहले डायग्राम में देखें अरद शुष्क और जो रेती कि यह जो अपना है, यह वाला एअरिया, यहां से यहां तक का जो एअरिया, अपने को δिख रह這邊, यह क्या है? शुश्क रेगिस्तान है, ठीकिर, और जो अपने को यहां दिख रहे जो अपने यहां देख रहे पुरा तो यह और अपना है? शुष्क रेगिस्तान और यहां वाला जो है यह इतना एरिया जो है जो अरावली से पहले पहले है पसी में एरिया रावली के वह क्या खेला है अपना अर्थ शुष्क रेगिस्तान तो थार के मरुस्तल को दो पार्ट में बटा पने एक शुष्क रेगिस्तान और एक अर्थ सुष्क्रेगिस्तान के बारे में फ़ेले कुछ पढ़ते हैं कि गए उसक रेतिला प्रदेश है यह एशे कले कि इसन दो भूप यह दो तूप जो मुक्त प्रदेश और दूसरा बालु का स्टूप युक्त प्रदेश दो पार्ट में बाटा पने तो बालु का स्टूप मुक्त प्रदेश था उसका एरिया किता है लगबग जो एरिया है टोटल थार के मरूस्तल का उसमें से 41.50 प्रदेश लगबग दो लाख नौहजार 42 वर किलोमेटर पिछले वीडियो में अपने देखा था उसमें से जो 41.50% एरिया है वो क्या है बालुका स्थूप मुक्त है और 58.50% एरिया जो क्या है बालुका स्थूप युक्त एरिया है चलिए आगे स्टार्ट करते हैं सहा अब अपन ने अमादा की बात की थी आपको याद हो टो एक तिर्भुजळाय कह राकरती ती यह किसमें आती है यह बालू का सूप मुक्त-। शेत्र में कुसमें कि में पॉकरन था जो जघ्री मिर में आता है हुआ यह हैं नो कोर्ण साथा बालोत्रह है जो किसमा भाडमेर में है अब और है और यह एरिया था फलोधी है है जो आता है जोदबुर में है औह एक और ये शेतर क्या कर लाया था तेर फुझा कार शेतर हामधां और याद है याद है आपको फिसले वीडियो ऊखी अच्पने देखा हमोज्ट brings जो है कि यह जो मुरूस्थलिय प्रदेश है यह कहा है पूरी तरह मुरूस्थल में नहीं है यहां क्या है जो चत्तानी पानिया या चत्तानि रेगिस्तान सकते चत्तान वहां और बारण धर्ष नहीं दिका रहता है है ठीक है धी। फिर अपने देखें और कि यहां बलॉत्रा था कि और यहां अपने था पोकरन तो बलोत्रा से पोकरन के बीच में इसी अमादा शेतर में बलोत्रा से पोकरन के बीच में इसी अमादा शेतर में क्या पाई जाती है अब शिष्ट पहाडियां पाई जाती है अब शिष्ट पहाडियां पाई जाती है इसलिए मैंने कहा यह एरिया कौन सा है बालू का स्थू रेत चटानी शेतर वो पाया जाता है तो अब शिस्ट पाढ़ियां पाई जाती है और इन्हीं अब पहाडियों को से युक्तेरूप से क्या बोल देते हैं अपने मग्रा है यह फरस्ट ग्रेड में आया हुआ अपने कह सकते हैं कि जो अप्रिपूर के कुछ हिलाकों में जो उद्यपूर एरिया है उसके आज-पास रावजी शेत्र में जो उद्यपूर है उसके आज पास भी जो अब शिष्ट पाड़ियां पाई जाती है उनको भी क्या बोलते हैं मगरा तो पूरे रजस्तान में दो जगे मगरा पाई जाती है और अगर अपने धार के मुरुस्तल की बात करें तो उसमें जो है और उसमें बीज़ बालुका स्थूप मुक्त शेत्र की बात करें जो शुष्क रेतिला प्रदेश में आ रहा है तो वहां मगरा कहां पाई जाता है बालोतरा से पोकरण के बीच का एरिया है वहां पाई जाती है मगरा होती क्या है अब शिष्ट पाड़ियों को मगरा बोलते हैं तो एक फर्स्ट ग्रेड में को सिंग आया भी हुआ तो यह काफी हमपोटेंट है आगे चलते हैं अब राजस्तान में जो अपने देखते हैं मरूस्तल के परकार केते हैं अरजास्तान में मरूस्तल के परकार के परकार ठीक है तो पहला अपन पढ़ सुके हैं हम्मादा ठीक है इसको क्या बोलते हैं अपने पथरीला मरूस्तल या चट्टानी मरूस्तल भी इसको बोल सकते हैं तो पहला मरूस्तल का परकार राजस्तान में कैसा पाया जाता है हम्मादा यह कहा है आपको पताई दिया थ जोत्वूर और बाडमेर का बाळतर है हूज दूसरा पायता इर्ग हूज मेरा धिसको अपने में संपूर्ल मरुस्तल बोलते हैं रेद के टिल्ले हैं वो क्या कहलाता आए इर्ग और तीसरा अपना क्या हुआ रेख तो तीन टाईब के मुरूस्तल पाई जाते हैं कौन सा अमादा इर्ग और रेख क्या है मिश्रित रेख जो क्या है पथरिला भी है और संपूर्ण मरूस्तल भी है उन दोनों का मिष्री तया उसको क्या बोल देते हैं तो अगर अजक्त आक देखना चाहें तो अपने हमादा बनाए को सीजताचा कि इसके आज पास जो प्रकुषाल पाई जाएगा वह कौ्ट सा होगा रेंसकि जिए तो चटानी इसके पास जाएंगे जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा दूरोते जाएंगे तो क्या है मरुष्टल्य पर देस आने लगेगा तो में वह कई तो कि यह होगा चटानी हो गाही दोन्हों का ऑना H tore the age इसके लावा क्या है एक और सब्दाता है लगु ensemble इन तीन के लावा मतलब हमादा इर्ग और रेक लावा एक और perform Зप्र आटा आदा है जो कि इसे क्या बोलते हैं लगु मरुस्ता यह लगुमरुस्तील क्या है कि जो गुज्राट के कच्छ है गुजरात में कच का रन है या कच का रन या कच का जो रेगिस्तानी लगया है वहां से लेकर बिकानेर तक का जो एरिया है वहां पर जो मरूस्तल पाया जाता है उसे क्या बोलते हैं लगू मरूस्तल ये भी फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ है कि लगू मरूस्तल किसे कहते है लगु मरुष्तल किसे कहते हैं गुजराद कट्स का रन से लेकर लेकर बिका नेर तक्का जो एरिया औस मुरुस्तल को अपने क्या बोल देते चानल को अपने किया बोलुड़ को thought perform herself मान सकते हैं लगू मरुस्तल बाकि तीन टाइप के जो रास्तान में मरुस्तल के परकार है पहला कौन सा है पहला हमादा दूसरा इर्ग तीसरा रेग हमादा मतलब पत्रीला मरुस्तल इर्ग मतलब प्योर मरुस्तल संपूर मरुस्तल मान मरुस्तल जिसे बोलता है तीसरा ही एकिए को सटोप का पर रहे थे शूष्त में बालू का स्थूप के लाभ चाहिए अपने यह फ़ी जो पर नहीं के साथ करते हैं तो, यह xo ताइब क्यों होते हैं बालू का स्टूप का पहला पार्ट है कि अनू कि देद्रिया स्टूप अनू देद्रिया स्टूप तो यह क्या होता है कि अपने बात करें स्टूप की बात करें तो मने मना यह पवन की दिशा है यह क्या है हावा की यह पवन की दिशा है तो बालू का स्टूप पढ़ रहे हैं कितने टाइब होता है पहला परकार उसका क्या है अनुदेद्रिया स्टूप तो यह क्या है पवन की दिशा में माननी मैंने यह वाली और यहां कोई बालू का स्टूब था यहां कोई बालू मिट्टी का स्टूब था अब अगर यह स्टूब जो है इस पवन की दिशा में ही सिफ्ट हो जाए मतलब यह यहां सिफ्ट हो जाए अगर यहां शिफ्ट हो जाए पवन की दिशा में यह पवन की दिशा थी यह बालू का स्थूप था तो पवन चलने पर अगर यह बालू का स्थूप यहां पवन की दिशा में ही जो है शिफ्ट हो जाए या पवन की दिशा के अनुदिश शिफ्ट हो जाए या पवन की दिश पूछा गया कि जो रेखिये बालु का स्थूप क्या होता है रेखिये बालु का स्थूप थोड़ा को संद गुमा के पुछा फर्स्ट ग्रेड में कि रेखिये बालु का स्थूप क्या होता है तो वो स्थूप वही जो पवन की दिशा के अनुदिश बने उसे क्या बोलते है अपने नुधर सब्सक्राइब कि सब्सक्товाइब थी बहुत इक और पुछा गया पेपर में पुषा गया है रच्वादान में कि सीफ किसे किसी केते आने बॉलते हैं आपने बालू का स्थूप है उसी को अपने क्या बोलते तो सीफ भी बोलते यह पूछा गया है तो इसनी पूर्टड कॉस्टन अपने साथ में पढ़ रहे हैं जो तक एक्जाब समय है तो अपने एसे अंदाजे से नहीं पढ़ रहे हैं जो एक्जाम में वीडियो बना रहे हैं और अपने 100% बात कि जाइन नके ग्जाम में हो यहीं से पढ़ने वाले हैं कि अगे देखें तो अब अगर बात करें इन अनुदैद्री जो जो स्टूप है वो कहां कहां पाए जाते हैं तो मुख्य रूप से यह जैसल मेर तुकि वहाँ कोई अवरोद नहीं है तो जहां अवरोद नहीं होगा वहां जो है यह स्टूप पहवन की दिशा में जो है गतिमान होने स्टार्ट होगे तो उनको अनुदेर अपने स्टूप बोल देते हैं और यह जैसल मेर में बिकानेर में बाडमेर में और पस्चमी जोधपुर में पाई जाते हैं और पस्चमी जोधपुर में पाई जाते हैं को कौन से शटूप़ोगे यह बॉलदे नुदे इंडए बॉलदे जो भी आप बोलना से वह सब्याल kaya जैसल व्क नियर बाड में यहर पाई जाता है थिक है कि फिर दूसरा टाइब बात करें बालु का स्टूप़ की तो दूसरा टाइब टाइब किया ऑनुप्रस्त अनुप्रस्थ पहला अनुदेरे हो गया दूसरा अनुप्रस्थ बालु का स्थूप हो गया तो यह क्या होगा कि मानना यह पवन की दिशा थी अपने यह क्या थी पवन की दिशा यहां फिर क्या आगया अपने बालु का तिला आगया बालु का स्थूप तो यहां क्या है अगर कोई अवरोद आजे वहां क्या था अनुदेरे में कि कोई भी अवरोद नहीं था अब क्या है अगर मान लो आ गया तो जो बालू का स्थूप इधर तो जा नहीं पाएगा तो वह क्या करता है कि इसके लंबवत जो है इधर आने की कोशिश करने लगता कहा हैं तो पवन की दिशा के अगर बड़ें या उनका जो आगके बढ़ना जो है पहुं की दिशा के लोगोंध糖 ऑम कि अंवन की को आपोलते है अपने इस अपरेस्ट मालौका सूप बोलते हैं और यह तभी होगा जब इनके माघ में कोई अवरोध उत्पन हो जाए तो अवरोध क्या होगा कोई छोटी मुठी पाड़िया है या बड़े पाड़ है वह अवरोध का काम करेंगे हवा का अवरोध कौन करेंगे हवा का अवरोध पाड़ी करेंगे तो इसलिए यह जो अपने थोड़ा अलका पाड़ी लाग है वहां जो अपने को मिलते हैं जहां अरावली की जो रेंज है वहां मिलते हैं यह अपने कहते हैं जोदपुर में यह मिलता है कुछ एरिया जो बाड़ मेर का वहां भी यह मिलता है और सिकर जुनुञुनु में रहते हैं कि यहां अवरोध आने स्टार्ट हो जाते हैं और इन्हीं अवरोध के कारण जो है जो स्टूप है वह पावन की दिशा के लंब बहुत होना अगरसर होना स्टार्ट हो जाते हैं ठ अधिर तीसरा टाइप आता है बर्खान या बर्चान को पहला कौन सा था अनुदेर्य दूसरा अनुप्रस्त थीसरा बर्खान अनुदेर्य क्या करता था पाउन की दिशा की अनुदूशी जो है वह बालू का सूप बढ़ रहा था अनुप्रस्त में उसके 90 डिगरी अब अर्चान में क्या होगा यह गट्य शील अर्दु संदराकार अगर को १ e Ge jane अर्द चन्दराकार बालू का स्थूप होता है कि यह क्विश्टए अरद चंदराकार बालू का स्थूप होता है और इनका अगर अपने विस्तार देखें किसका और बने तो इनका भूंप है बर खान यह बर्चान का विस्तार देखे apologies तो इनका अपने बात क्रें बालोतर है मैं और यह जो बाड्मेर में आप इसार्य क्रिके के गजय बालेरी जगह हैं कहां चुरूमे वहां इनसका विस्तार है रावसर जो गगर का एरिया है रावसर अन्मानगड जो गगर का एरिया है वहां भी जो बर्खान या बर्चान जो अर्थ चंद्राकार बालू का स्थूप मिलते है रावसर अन्मानगड तो अपने गगर का एरिया आप बोल सकते है तीन तो यह होगे कौन-कौन से बालोतरा जो इसके लवख लूसके 4पने तो सुर्दकर में है कि सूरतग scholars के कि अगर बात करें अपने में शुरतगत में तेशनोंके में देस्टिक में अगर बात करें अपने तो यह यहां जोहिए इसयत्द आप अब मैऄ क्विष्था ग्रूस्ट में लिए राजस्थान के मरूस्थली करण के लिए राज्यस्तान के मरूस्तली करण के लिए कोन सरवादिक उत्तरदाई कोन है यह सेकंड ग्रेट में क्यों से ना चुका है तो अपने देखें कि जो अनुप्रस्थ था वो पौन के दिशा के अनुदिश जा रहा था जो अनुप्रस्थ था वो पौन के दिशा के लंबवत जा रहा था जो अनुदेर्य था वो पौन के दिशा के अनुदिश जा रहा था तो इसकी या तो लंबवत या समानता दिशा निश्चित तो अनुप्रस्थ या अनुदेर यह वो कौन है बर्खान या बर्चान ही बालुका सूप जो इनके जो यह उतरदा ही है राजस्तान में मुरुस्तली करने क्यों क्योंकि जब हवाद चलती है तो यह मिटी जो है कहीं भी जा सकती है इसकी दिशा निशित नहीं है तो सरवादिक मुरुस्तली करन जो राजस्ता और बरखान या बरचान उसके अलावा भी जो मिलते हैं तो पेराबोलिक स्टूप के पेराबोलिक स्टूप कैसे होते हैं इस टाइप के होते हैं और यह संपूर मरुस्तल में जदा पाए जाते हैं कि संपून मरुस्तल जो है उन में ही पाई जाते हैं मतलब एकदम जो पून रूप से मरुस्तल होगा वहीं पैराबोलिक स्टूप पाई जाएंगे जो जो कौन से संपून रूप से जो अपना क्या केते हैं मरुस्तल ये प्रदेश क्या बोलते हैं किसको बोलते हैं इर्ग को तो इर्क शेत्र में ही जो है मुरुस्तल का प्रकार है उसी में ही पैरबोलिक स्थूप पाई जाते हैं और हमादा में या रैग में नहीं पाई जाते हैं ठीक है फिर पांचों प्रकार देखें तो तारा बालू का स्थूप तो यह तारे के समान दिखाई देता है कि नाम से पतार चलै तारे की समान दिखाई देगा आपने को या आपने कें ही तरह नाम की तरह दिखाई दे उस्कों क्या बोलतैंक तक गहां पाई जाते हैं मो आ दो मेर मेर में जो पुछ यहा ж Make जो गईगंवं और जो जो यहतीता है तो यह आग मिलता ऑगि इंक है कि फिर एक कि उता है कर दोब का दोब इस शंब सब्सक्राइब отлич उसके आसपास होते हैं छोटे अकार के बालू का स्थूप होते हैं यह जो छोटी-छोटी जाडियां जो होती है जैसे मालो यह जाडिया है छोटी-छोटी उसके आसपास जो है यह बालू का स्थूप बंदते हैं चिक छोटी जाडियों के पास तो अपने कौन-कौन सा पड़ा बाली का स्थूप अपने जो पड़ा पहला अनुदेरे अनुदेरे कहा था अनुदेरे था पवन की दिशा के अनुदिश ठीक है दूसरा था अनुपरस्त पवन की दिशा के लंबवत तीसरा था बर्खान या बर्चान यह कहा था यह कहीं भी जा सकता है और सबसे जादा मुरुस्तिली करेंग जो है इसी कारण होता है ठीक है कि अच्छ ने देखें च्छोन था हिएरबोलिक सपुर्ण सफ्कूटा अधीas में न पूतिए उसके आच पास बनते हैं उंको क्या जा सब्सक्राइब थे सदियों सब्सक्राइब सिसके करता हम इस इस अब स्टार्टकरम करतेए के आपनेदेखा है बालुकार सूप के बारे में पढ़ा अब देखते हैं कि जो राजस्तान में मुरूस्तल कि शब्दावली कैसी है कि कौन कौनड सी चीज को क्या-क्या बोला जाता है राजस्तान के मुरूस्तल को या थार के मुरूस्तल में उसकी आज स्टार्ट करते हैं तो पहला मैं स्टार्ट करता हूं पलायाजी शब्दावली देखें तो पहला अपने स्टार्ट करते हैं पलायाजी इसके साथ एक कुछ चीजें और लिख देता हूं मैं एक से ही सारा प तो लाया, जिल, रन, बालसन और खडियन क्या क्या चीज़ोरती है कि दो बालु का स्थूप अगर है कहीं भी किसी Mr.ини nast complaint Me दो बालु का स्थूप थे। मैं जब विर्साइत होती है तो यह जो निम्न भूमी शेतर है यह क्या बालू का स्थूप यहां था यहां था यह कौन सा शेतर हुआ निम्न भूमी शेतर है निम्न भूमी शेतर है तो जब बरसात होती है तो निम्न भूमी शेतर में क्या होता है पानी इकठा हो जाता है और जब यहां पानी जो यह निम्न भूमी शेतर में इकठा हुआ तो उसको अपने क्या बोल देते हैं पलाया जील बोल देते हैं तो कोई पुछे पलाया जील क्या है या मुरूस्तल की जो थार के मुरूस्तल की शब्दावली है उसमें पलाया जील किसे कहा जाता है तो दो बालू का स्टूप के बीच में जो निम्न भूमी शेतर बनता है वहां जब बरसाद का पानी कठा हो जाता है तो उसे क्या बोल देते हैं पलाया जील बोल देते हैं अब क्या होगा यह पानी सूखने लगेगा जब बरसाद बंद हो जाएगी थोड़े दिन बाद क्या होगा पानी सूखने लगेगा तो यहां क्या बनेगा दलदली शेतर बनेगा क्या जाएगा दल्दली शेतर है कि पहले पाणी कठा हुआ तो जीलबनी पलाया फिर दल्दली शेतर बना पानी सूकने के करांड तो उसको क्या बोलते हैं अपने रन बोल देते हैं तो रन क्या होगा कि दो बालु का स्थूप 시ब्usters के बीच में बुरषात होती तो पाणी कट्था होता है और वह पाणी चब सूकने लगता तो उसको क्या बोल देतीuję उसको क्या बोलते डलदली शेतर फिर सूक जाएगा और मेदान का रूप लेलेगा﹌ज जब मैंदान का रूप लेलेगा तो उसको क्या बोल देते हैं अपने जो बालसन बोल देते हैं तो फिर क्या हुआ कि पहले जील बनी फिर नो पानी शूखने लगा तो दल्दली जेगा बनी तो इस परकार आगे भी सब्दावली अगले जो लेक्टर है उसमें भी कंटिन्यू रखेंगे और यह सो प्रसेंट जो एक्जाम में पूथे जाने वाले क्योंसे नहीं हैं और यह सब्दावली भी पूथी जाएगी तो अपने देखा कि एक ही चीज से अपने चार